Kids Divine. Kids Divine. एक रूहानी मुस्कान।
दीदी, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा that it's already 2022। ऐसा लगता है जैसे अभी कुछ दिन पहले ही तो 2021 को welcome किया था।
है ना, कितना कुछ हुआ ना 2021 में। लॉकडाउन ने कितना कुछ चेंज कर दिया। Everything was shut down.
और दीदी, स्कूल्स भी तो नहीं खुले, इतने टाइम से बस घर से ही क्लासेस अटेंड कर रहे हैं।
हाँ जी, पूरे 2 साल हो गए हैं स्कूल की शक्ल तक नहीं देखी। ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ते पढ़ते तो स्कूल का सारा एक्सपीरियंस ही मिस हो रहा है।
और फ्रेंड्स, स्कूल ना खुलने की वजह से फ्रेंड्स से मिलना भी तो कितना मुश्किल हो गया है।
हाँ जी, कोई बात नहीं Priyasha, I hope this new year everything gets better. सबकी हेल्थ भी, रूटीन्स भी, स्कूल्स भी। I hope life becomes normal again.
हो जाएगा, आज नहीं तो कल सही।
आज नहीं तो कल सही। What a beautiful thought. तो चलिए इसी थॉट के साथ चलते हैं मिस क्लाउन के पास और देखते हैं वो हमें किस जर्नी पर लेकर चलते हैं।
आप देख रहे हैं इनको, इनका नाम है हसमुख जी। ये हैं आपके होस्ट और आपके दोस्त, जो इस KidsDivine की जर्नी में आपके साथ रहेंगे और इस जर्नी के बाद भी आपके चेहरे पर एक मीठी सी मुस्कान छोड़ जाएंगे।
हाय उस्ताद, लॉन्ग टाइम, कैसे हो?
मैं बढ़िया, आप कैसे हो?
मैं भी परफेक्ट। अरे वाह, स्केटबोर्ड! क्या आप स्केटबोर्डिंग करना सीख रहे हो?
यस, और मुझे दुनिया की बेस्ट स्केटबोर्डर बनना है।
अच्छा, स्काई ब्राउन की तरह।
स्काई ब्राउन, वो कौन है?
मैं आपको स्काई ब्राउन के बारे में बताती हूँ। Sky Brown was a British skateboarder जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में 13 इयर्स की एज में ब्रॉन्ज मेडल जीता है।
इतनी कम उम्र में ब्रॉन्ज मेडल, वाओ! उनके बारे में और बताओ।
हाँ जी, बट इनकी जर्नी आसान नहीं थी। इन्होंने अपने रास्ते में आने वाले हर मुश्किल को पार किया। पता है, जब वो ओलंपिक्स के लिए प्रैक्टिस कर रही थी तो वो एक रैंप से बहुत बुरी तरह से गिर गई and she got multiple injuries too. But after a speedy recovery she got back on her feet. और फिर उन्होंने ना केवल ब्रिटेन को टोक्यो ओलंपिक्स में रिप्रेजेंट किया बल्कि ब्रॉन्ज मेडल भी जीता।
Wow, what a hero. उनकी स्टोरी तो बहुत ही इंस्पिरेशनल है।
Exactly. Focus, hard work, determination और प्रैक्टिस से सब कुछ अचीवेबल है।
That's correct. And thank you so much for inspiring me. Bye. See you around.
उस्ताद जी से तो
समझ गए ना?
हाँ जी दीदी।
पर हम नंबर्स को हिंदी और इंग्लिश में ही क्यों, डायरेक्टली इंग्लिश में ही क्यों ना बोले?
यही तो चैलेंज है, पर मजा आएगा। Let's try.
Okay, let's play.
1, 2,
3,
4।
ओह, आपसे गलत हो गया।
कोई बात नहीं, हम फिर से स्टार्ट करते हैं, थोड़ा और अलर्टनेस से। ओके, 1, 2, 4, 5।
3,
ओह, इस बार फिर से गलती हो गई। Can we try again?
Okay, हम फिर से स्टार्ट करते हैं, पर इस बार बेटर फोकस के साथ। ओके, 1, 2, 4, 5, 6,
3, 7,
8, 9, 10।
ओह, इस बार तो मुझसे ही गलती हो गई।
क्यों ना हम सब एक लास्ट ट्राई करें?
Why not?
1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10,
3, 7, 11,
12। वाह, अब तो हम सब ने बिल्कुल ठीक से बोला।
Practice and patience can make us achieve any goal.
और हमें संगत में भी सिखाया जाता है, अगर हम अपना फोकस अपने ऊपर बनाए रखें तो हमारा सब काम समय पे हो जाता है और हम अपना टाइम सिर्फ अपने सुधार में ही लगाते हैं।
Very true.
हाँ जी।
सुनो कहानी बड़ी सयानी, सुनो कहानी बड़ी सयानी।
हाय चिंटू।
हाय मिंटू। तो चलो मिंटू, हम पकड़म पकड़ाई खेलते हैं। Let's play. तुम भागो और मैं तुम्हें पकड़ता हूँ। ओह नो,
ओह नो, अरे हम कहाँ गिर गए?
अब हम बाहर कैसे आएंगे?
ये तो बहुत मुश्किल हो गई। चिंटू, मेरे पास एक आइडिया है। अगर हम अपने पैरों से मलाई को लगातार हिलाएंगे तो धीरे धीरे इसका बटर बन जाएगा और हम उस पर आसानी से क्लाइंब करके ऊपर आ सकते हैं। Let's try Chintu.
Okay, मैं कोशिश करता हूँ।
Yes Chintu, we can do it.
अब मैं और नहीं कर सकता। I am super tired.
अभी तो कोशिश भी नहीं की। Keep trying and keep churning.
अच्छा ठीक है, आप बोलते हो तो मैं कोशिश करता हूँ।
गुड गुड, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ।
ओ मिंटू, मैं गिर गया।
कोई बात नहीं, हार नहीं माननी।
नहीं, मुझसे नहीं होगा।
होगा, क्यों नहीं होगा?
पता नहीं मैं कैसे गिर गया। मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है?
ये तो किसी के साथ भी हो सकता है ना। All we have to do is try our best to get out of it, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
तुम करो कोशिश, मैं नहीं कर पाऊंगा।
चिंटू देखो देखो, ये मलाई तो इकट्ठी हो रही है।
But it's not happening for me.
Chintu तुम ठीक तो हो? चिंटू, चिंटू। आखिरकार इतनी मेहनत के बाद बटर बन ही गया। Wow, I am able to climb now.
तो देखा बच्चों, हार ना मानने वाली एक सोच ने मिंटू को कैसे बचा लिया। इसी तरह भक्ति की राह पे हमें आगे से आगे बढ़ते रहना चाहिए।
रुकना नहीं है, थकना नहीं है, भक्ति पथ से हटना नहीं है। रुकना नहीं है, थकना नहीं है, भक्ति पथ से हटना नहीं है।
आओ सीखे गुरमत के तराने इन बच्चों की कला के बहाने। आओ देखते हैं गुनगुन जी के पास हमारे लिए क्या है। हाय गुनगुन जी,
हाय।
क्या मैं आपके पास बैठ सकती हूँ?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
ये क्या है? इसके तो बहुत ही इंटरेस्टिंग कलर्स है, बिल्कुल मेरे ड्रेस से मैच कर रहे हैं।
ये एक रूबिक्स क्यूब है और मैं इसको सॉल्व कर रही हूँ।
बट ये तो बहुत ही जम्बल्ड अप है, क्या आप इसे सॉल्व कर पाओगे?
हाँ जी, हाँ जी, मैंने इसकी बहुत प्रैक्टिस की है, मैं इसको सॉल्व कर सकती हूँ। दिखाऊँ?
यस।
ये लो।
ओह वाओ, क्या आप इसको भी सॉल्व करके दिखा सकते हो?
नहीं, मैंने इसको सॉल्व करने की बहुत कोशिश की, बट ये सॉल्व ही नहीं हो रहा, ये मूव ही नहीं हो रहा। देखो, ये बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं है और इसकी वजह से मैं इसको सॉल्व ही नहीं कर पा रही।
ओह
आपको पता है, जब भी मैं ये वाले रूबिक्स क्यूब को सॉल्व करती हूँ तो मुझे लगता है कि अगर हम इस रूबिक्स क्यूब की तरह फ्लेक्सिबल बन जाएं और जैसे माता जी हमें चला रहे हैं वैसे ही चले, तो हमारी लाइफ भी इस रूबिक्स क्यूब की तरह सॉल्व हो जाएगी और ब्यूटीफुल लगेगी।
वाओ, रूबिक्स क्यूब से भी इतना ब्यूटीफुल मैसेज। अरे, क्या आपको ये आवाज़ सुनाई दे रही है?
हाँ, वहाँ मेरे फ्रेंड्स हैं, you can go meet them.
Alright, bye bye.
Bye.
जब हम इस बॉटल को शेक करते हैं तो जो CO2 और कोला रहता है वो मिक्स होता जाता है।
हाय, ये मेरे लिए है ना, मैं पी लूं?
नहीं नहीं, आज स्कूल में एक एक्सपेरिमेंट पढ़ाया था, भैया हमें उसका प्रैक्टिकल करके दिखा रहे हैं।
हाँ जी, I really like this experiment. जब हमें ये एक्सपेरिमेंट स्कूल में करके दिखाया था तब मुझे इस एक्सपेरिमेंट से एक इम्पॉर्टेंट लेसन भी मिला था।
अच्छा, और वो क्या था?
वो तो आपको एक्सपेरिमेंट के एंड में पता चलेगा। आप देखोगे?
Yes yes yes.
ये दो सोडा बॉटल्स हैं। इन दोनों सोडा बॉटल्स को हम इक्वल Energy के साथ शेक कर लेते हैं। अब एक सोडा बॉटल को साइड पे रख देते हैं और दूसरी सोडा बॉटल की कैप ओपन कर लेते हैं।
ये क्या हुआ?
जब हमने बॉटल शेक की तो बॉटल में CO2 का बहुत सारा प्रेशर बिल्डअप हो गया।
बिल्कुल, और क्योंकि हमने बिना ज़्यादा टाइम वेट किए बॉटल का कैप ओपन किया तो अचानक से वो सारा सोडा बहुत प्रेशर से बाहर आ गया।
Yes, it erupted like a volcano and created a huge mess.
चलो अब हम दूसरी बॉटल ओपन करते हैं, जिसको हमने शेक करने के बाद थोड़ी देर साइड पे रख दिया था।
अरे, इसमें तो बबल्स एंड सोडा बहुत कम प्रेशर से बाहर आए, ऐसा क्यों?
इसका मतलब अगर हम बॉटल को शेक करके थोड़ी देर साइड में रख दें तो बबल्स सेटल हो जाते हैं और इतने प्रेशर से बाहर नहीं आते, है ना भैया?
एग्जैक्टली. इसी तरह लाइफ में भी जब हमें कोई कुछ ऐसा कह देता है जो हमें सुन के अच्छा नहीं लगता, ऐसी सिचुएशन में हमें अचानक रिएक्ट नहीं करना, बल्कि थोड़ी देर सोच के काम डाउन होके फिर आंसर करना है।
अच्छा, और इससे क्या होगा?
इससे वो सिचुएशन बिगड़ेगी नहीं बल्कि सॉल्व हो जाएगी।
वाह वाह वाह, अब साइंस ने भी हमें सिखा दिया कि we should respond and not react.
जी
जी
हाँ जी, बिल्कुल।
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 Wow, that's amazing. Now I'm gonna go. I'll see you later. Bye-bye.
Bye.
Bye. Hello.
Hi.
Wow, such a beautiful painting.
Thank you. I just finished it.
पर एक क्वेश्चन है मेरे माइंड में, मैं पूछूं?
हाँ जी, ज़रूर।
आपने इस गर्ल के लेसेस ओपन क्यों रखे हैं?
एक बार मैंने एक फ्रेंड को देखा अपने सोसाइटी में। She was trying to tie her laces. खेलते खेलते उसके लेसेस बार बार खुल रहे थे। वो लेसेस बांधती और खेलने लग जाती, पर उसके लेसेस फिर से खुल जाते।
अच्छा, फिर क्या हुआ?
फाइनली वो अपने ग्रुप के एक बड़ी दीदी के पास गई और उनसे पूछा, क्या आप मुझे लेसेस बांधना सिखा सकते हो? उन्होंने उसे लेसेस बांधना सिखाया और मुझे दिखा कि इस बार जब उसके लेसेस खुले तो उसने अपने आप लेसेस बांध लिए और इस बार लेसेस नहीं खुले।
ओह wow!
I learnt the art of not giving up. और जब भी प्रॉब्लम आ जाए या हम थक जाएं तो किसी ऐसे के पास जाए जो रास्ता दिखा पाए। जैसे Satguru माता जी हमें भक्ति पथ पे चलने की शिक्षा देते हैं और हमारी लाइफ इजी कर देते हैं।
वाह वाह वाह, कन कन से शिक्षा। वैसे ये म्यूजिक की आवाज़ कहाँ से आ रही है? लगता है कोई गिटार बजा रहा है। Let me go check it out. Bye bye.
Life is a gift. Fill it with happiness. Being good to people, bring light to darkness. Use your opportunities and enjoy success. Live with humanity and harmony and learn forgiveness. Live your present with passion. Don't dwell in the past. Enjoy every moment in life, 'cause these moments pass fast. Don't let your happiness depend on luxuries, because you don't know if they last. The only thing constant in life is truth, which is vast. Let's learn to celebrate life, benefit from its opportunities, learn from your previous mistakes, and enjoy life's diversities. Make every day a festival and celebrate it with compassion. Follow Sadhguru's teachings and strengthen your connection.
मुर्शद के नक्शे कदम पर जब चलेंगे ये कदम, खुशनुमा हर लम्हा होगा, पाएंगे मंजिल को हम।
रहमतें।
अगर इस निराकार पे विश्वास बनाया तो वो विश्वास किस तरह का बनाया? क्या वो एक हर चीज़ में वाकई ही हमें पता है कि ये विश्वास रखकर कि हमारी भलाई के लिए ही पल पल ये संसार में with every breath that we take वो निराकार ने बहुत ही सुंदरता से जीवन रचा है, या फिर एक उस तरह का विश्वास कि जब तक चीज़ें एक मेरे मुताबिक हैं तब तक अच्छी हैं, वरना उसी पल निराकार को कोसने चले कि ऐसा क्यों हमारे जीवन में घटित हो गया। तो किस तरह का विश्वास है? एक अपने ऊपर भी जब हम बात करते हैं कि एक विश्वास की, तो वो बात कि हम अगर स्कूल के टाइम से ही देखें, एग्ज़ाम्स के पहले कैसे टीचर्स भी समझाते बच्चे को कि आपने तो अच्छे से पढ़ाई की है, आपने अपने ऊपर अब पूरा विश्वास रखना है, कॉन्फिडेंस से एग्ज़ाम देना है, चीटिंग नहीं करनी, और ऐसी जो एक मोटिवेट करके कि अगर ज़्यादा समय अब नहीं बचा, कुछ अगर चैप्टर एक आधा छूट गया है तो उसको अगर नहीं भी कर पाए तो जितना किया है उसको अच्छे से कर लो कि उसके अंदर का जो भी क्वेश्चन हो वो गलत ना जाए। कैसे एक खुद का मनोबल बढ़ाने के लिए, और यहाँ सत्संग में तो जैसे माता सविंदर जी महाराज ने भी हमें समझाया कि एक कॉन्फिडेंस से भी इवॉल्व हो गई चीज़, जब इस निराकार पे विश्वास आया तो फिर वो गॉडफिडेंस हुआ।
वाह दीदी, what a learning experience. इस न्यू ईयर के एपिसोड ने कितनी इंटरेस्टिंग लर्निंग थी कि आज नहीं तो कल सही।
इंडीड, इस एपिसोड से काफ़ी कुछ सीखने को मिला। तो आइए अंत में यही प्रे करते हैं कि ये सारी लर्निंग्स हम अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हुए आगे बढ़ते जाएं।